जैमातादी भक्तों कर Mississippi live कोckeo कारेटÜ कोः किस तरीक से उसको जलाओ किस समय जलाओ मैं आपको यह जानतादी देना चाहता हूँ रहाँ इसे कने से मैं आपको वादा करता हूँ और guarantee देता हूँ क्यूं आपके घर की जितनी भी negativity है बुरी चीजें हैं सब कुछ automatically शान्त हो जाएगा और चीजें अपने आप ही ठीक होने लगेंगे जगडे कम होने लगेंगे और चीजें अच्छी होने लगेंगे तो उसके लिए आपको सरपता मैं आपको बता दूँ कि जो मैं एक लिंक दिया है ये कपूर है जो मैं अपनी personally भी यूज़ कर रहा हूँ तो इस कपूर को आप जरूर यूज़ कीजे ये आपके लिए मतलब मिर को ये original लगा बहुत ही pure लगा और बहुत ही अच्छा लगा और ये कुई किसी चीज़ का mix करावा जीज़ नहीं है बिलकुल natural है तो आप इस कपूर को जरूर जरूर करी दिये और जरूर इसको जलाइए अपने घर पे आप कम से कम 40 दिन लगातार इस कपूर को जलाइए देखेगा और सुबह और शाम जिस समय आप पूजा करते हैं सुबह के नाइम बे और शाम को आपको जलाना है, ये आप उस समय जलाइए, जब आप सोने से पहले विस्तर में जारे हैं उससे 15 मिनित आदा गышंटे पहले कीचन में खिड़की की तरफ गयास लग रख अध्यान दीचेगा बिचली का ध्यान दीचेगा कीचन में खिड़की की तरफ आप ये कपूर एक मिट्टी के दिये में दो कपूर रख दो और उसे जला दो ये बिल्कुल 100% मुझे नैचुरल लगता है और मैं परसनली ये क्रिप्शन में दिया है आप देख लो एक बार और जो लोग कपूर जलाते हैं तो मैं उनको ये बोलना चाहूंगा कि आप कपूर ज़रूर जलाएं घर में अपने आपने अपने करात्म कुर्चा नेगेटिव थिंग्स नेगेटिव चीज़ें खतम हो जाएंगी जै मात दी